नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। केंद्रीय कर्मचारियों के पास लग जाएगा रुपयों का ढेर, पचास प्रतिशत होगा महंगाई भत्ता। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज़ आती हैं उनके नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, साल 2023 केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी लेकर आया है। एक के बाद एक अच्छी खबरें उनके सामने आएगी। साल की शुरुआत महंगाई भत्ते में जबरदस्त इजाफे के साथ हुई। मार्च में केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो गया। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए हर साल दो बार महंगाई भत्ते में इजाफा होता है, लेकिन यह इजाफा कितना होगा यह महंगाई के क्रम पर निर्भर करता है। महंगाई के अनुपात में केंद्रीय कर्मचारी को मिलने वाले भत्ते में इजाफा होना तय है। खैर, कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ता आने वाले वक्त में खुशखबरी लेकर आ रहा है। उनका महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत होने जा रहा है। दोस्तों, हाल ही में केंद्रीय कर्मचारी के महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत का इजाफा हुआ। यह इजाफा जनवरी 2023 से लागू हुआ। अब जुलाई 2023 में अगले महंगाई भत्ते का ऐलान होना है। उम्मीद है कि अगला महंगाई भत्ता भी चार प्रतिशत होगा। जिस तरह महंगाई के हालात हैं उनको देखते हुए ऐसा ही लग रहा है कि महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत का इजाफा होगा। दो महीने के C P I I W के आंकड़े आए हैं, जिनसे साफ है कि आने वाले दिनों में महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी और महंगाई भत्ता बयालीस प्रतिशत से सीधा छियालीस प्रतिशत पर पहुंच जाएगा। दोस्तों, महंगाई भत्ते का एक नियम है। सरकार ने साल 2016 में जब सातवां वेतन आयोग लागू किया तो उस वक्त महंगाई भत्ते को शून्य कर दिया गया था। नियमों के मुताबिक महंगाई भत्ता जैसे ही पचास प्रतिशत तक पहुंचेगा उसे शून्य कर दिया जाएगा और पचास प्रतिशत के अनुसार जो पैसा भत्ते के रूप में कर्मचारियों को मिल रहा है उसे बेसिक सैलरी यानी न्यूनतम सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। मान लीजिए कि किसी कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो उसे पचास प्रतिशत डी ए का नौ हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन पचास प्रतिशत डी ए होने पर उसे बेसिक सैलरी में जोड़कर फिर से महंगाई भत्ता शून्य कर दिया जाएगा। मतलब बेसिक सैलरी का रिवीजन होकर सत्ताईस हज़ार रुपये हो जाएगी। दोस्तों, जब भी नया वेतनमान लागू किया जाता है तो कर्मचारी को मिलने वाले डीए को मूल वेतन में जोड़ दिया जाता है। यूं तो नियम कर्मचारियों को मिलने वाले शत प्रतिशत डीए को मूल वेतन में जोड़ना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। वित्तीय स्थिति आड़े आती है। हालांकि साल 2016 में ऐसा किया गया, जिससे पहले साल 2006 में जब छठा वेतन आयोग आया था तब उस समय पांचवें वेतन आयोग में दिसंबर तक एक सौ सतासी प्रतिशत डी ए मिल रहा था। पूरा डीए मूल वेतन में मर्ज कर दिया गया, जिसे छठे वेतनमान का गुणांक एक दशमलव आठ सात था।
तब नया वेतन ग्रेड और नया ग्रेड वेतन भी बना, लेकिन इसे देने में तीन साल लग गई। दोस्तों, साल 2006 में छठे वेतन आयोग के समय नए वेतन आयोग को 1 जनवरी 2006 से लागू माना गया, लेकिन इसकी अधिसूचना 24 मार्च 2009 को जारी की गई। इस देरी की वजह से सरकार ने उनतालीस से बयालीस महीने का डीए एरियर तीन किस्तों में तीन वित्तीय वर्षों 2008, 9, 9, 10 और 10 और 11 में भुगतान किया गया। नया पे स्केल भी बनाया गया। पाँचवें वेतनमान में आठ हज़ार रुपये से तेरह हज़ार पाँच सौ वाले वेतनमान में आठ हज़ार पर एक सौ छियासी प्रतिशत डी ए चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये होता था, इसलिए दोनों को जोड़ने पर कुल वेतन बाईस हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये हुआ। छठा वेतनमान में इसका समकक्ष वेतनमान पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार सौ रुपये प्लस चौवन सौ ग्रेड पे निर्धारित किया गया। छठे वेतनमान में यह वेतन पंद्रह हज़ार छः सौ से चौवन सौ प्लस इक्कीस हज़ार और उस समय पर एक जनवरी दो हज़ार नौ को सोलह प्रतिशत डी ए दो हज़ार दो सौ छब्बीस जोड़ने पर कुल वेतन तेईस हज़ार दो सौ छब्बीस रुपये तय किया गया। चौथे वेतन आयोग की सिफारिश उन्नीस सौ छियासी, पाँचवें की उन्नीस सौ छियानवे, छठे की 2006 में लागू हुआ। सातवें कमीशन की सिफारिश जनवरी 2016 से लागू हुई। दोस्तों, हाउस रेंट अलाउंस में भी अगला रिवीजन तीन प्रतिशत का होगा। अधिकतम मौजूदा दर सत्ताईस प्रतिशत की दर से एच आर ए तीस प्रतिशत हो जाता है, लेकिन यह भी तभी होगा जब महंगाई भत्ता पचास प्रतिशत के पार हो जाएगा। दोस्तों, वित्त विभाग के मेमोरेंडम में के मुताबिक डीए में पचास प्रतिशत क्रॉस होने पर एच आर ए तीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत और दस प्रतिशत हो जाएगा। एच आर ए की category X Y Z class शहरों के हिसाब से है। जो केंद्रीय कर्मचारी एक्स कैटेगरी में आते हैं उन्हें सत्ताईस प्रतिशत एच आर ए मिल रहा है, जो पचास प्रतिशत डी ए होने पर तीस प्रतिशत हो जाएगा। वही वाई क्लास वालों के लिए यह अठारह प्रतिशत से बढ़कर बयालीस प्रति, बीस प्रतिशत हो जाएगा और जेड क्लास वालों के लिए नौ प्रतिशत से बढ़कर दस प्रतिशत हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।